मैं कब से ट्राइ कर रहे हूँ इस कॉंसेप्ट को समझने की बट मुझे ये चीज क्लियर ही नहीं हो रही है पिछले एक गंटे से जो भी मैंने पढ़ा है ना मुझे वो कुछ याद नहीं है बलकि मैं कब से पढ़ रही हूं, मैं कम से कम आठ गुंटे से लगातार पढ़ रही हूं, बट मुझे कुछ याद नहीं हो रहा है अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ होता है, तो चलिए जानते हैं कि इसका reason तो ऐसा आपके साथ इसलिए होता है क्योंकि आप लगातार पढ़ते रहते हो इसको क्या मतलब हुआ? पहला टीचर होगा जो बौलेका लगातार पढ़के क्यो रहते हो नगे यह नि बोल रही हो मैं यह बोल रही हूँ कि आप अपनी पढ़ाई के बीच में छोटे-छोटे ब्रेक लेते रहिए जैसे अगर आप 1-5 घंटा लगातार पढ़ते हैं तो आप 15 मिनिट का ब्रेक लीजे उसमें कुछ भी कर सकते हो, छोटी सी नाप ले सकते हो कुछ वाच कर सकते हो, बट वो 15 मिनिट का ही हो मम्मी पपा से बात कर सकते हो, कुछ खा सकते हो, कुछ पी सकते हो तो यह ब्रेक लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि लगातार अगर आप 7-8 घंटे पढ़ते हैं तो चीजें आपके माइन से स्किप होने लगती हैं समझ में नहीं आती है आखरी के डियोरेशन में तो यह टेक ब्रेक्स, टेक सम लिटल ब्रेक्स in between your studies